तो हनमान मूवी की सफलता के बाद तेज़ा सज़ा फिर से लेकर आ रहे हैं एक माइथॉलिजिकल थ्रिलर मूवी जिसका ना है मिराई तो वाईज अब इसका टाइटल अनाॉंस्मेंट या बूल सकने गिलिम्स आया है और अच्छी बात यह है कि जो गिलिम्स है हिंदी में भी है तो मज़ा भी आएगा देखने में तो आओ देखते हैं एक थे समराठ समराठ अशोक इतहास में ताग बन गयाओं का कलिंग युद्ध उस युद्ध के बाद हुए पस्चताप से उद्पन हुआ एक गहरा राज मनुष्य को भगवान में बदलने वाले इस राज को नौ पुस्टकों के रूप में बाठ दिया गया और इन नौ पुस्टकों का समरक्षण करने के लिए नौ युद्धाओं को चुना गया अब उसे हासिल करने आया है एक ग्रहण और उस ग्रहण को रोकने हेतू हुआ एक शन अरकी नहीं में ये युद्ध चलता आया है वह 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 पीरा है मतलब थ्रीडी में देखने को मिलेगी ये मूवी मतलब भाई साब जब गिलिम्स को देख कर इतना ज़्यादा मज़ा आगया तो भाई साब जब इस फिल्म का टीजर ट्रेलर आगा तो क्या ही लेवल का आएगा बहुत ही ओस्टेंडिंग कॉंसेट पर ये लोग फिल्म मना रहे हैं भाई साब मतलब साउस के मेकर से बखुबी जान चुके हैं कि किस तरीके से हमको पैसे चापना है भाई साब और पैसे चापने की बात नहीं है भाई साब आज कल जो फिल्मे बन रही है भाई साब उनके अंदर मतलब जो concept है ना वो अगर एक नंबर का होगा तब ही लोग देखते हैं अब फिल्मे कितना भी पैसा क्यों न लगा दो अगर फिल्म के अंदर आपकी कहानी अच्छी नहीं है इंच्छी नहीं तो भाई साब आपकी फिल्म जो है टट्टी के भाव में हिबिकेगी जैसा कि एक्जामपर के तोड़ पर बड़े मिया छोटे बिया तो भाई साब यह विल्म होने वाली है मिराई तो इसका कॉंसेट्स जो है बहूत ही तगड़ा है भाई साब भाई्साब जिसमें मतलब असोख के मर जाने के बाद कुछ एक पुस्तफ होती है जिसमें मतलब इन्सान भगवान बंचता है उसके कुछ राच छिपे हुए होते हैं और उसी को मतलब चुराने या उसी को हथियाने के लिए एक विलन आता है और उसी का जो है सामना उसी को बचाने के लिए हमारे जो हीरो भाई साब है ये पूरी कोसिस करेंगे यही जो इस फिल्म के अंदर देखने को मिलेगा और इसक चला लगा कमेंट करें बताना हम मिलते हैं अगली बीडियो बीडिल दें बाबाई